Hey students, welcome back. एक बार फिर से आपका toped में बहुत स्वागत है। तो आज की वीडियो आपके लिए बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है, लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम आपको अपनी पिछली वीडियो में कमेंट बॉक्स में पूछे गए प्रश्नों का जवाब देने वाले हैं। तो आइए बात कर लेते हैं कि वो प्रश्न क्या थे। सबसे पहले प्रश्न की बात करें तो हम प्रश्न पूछा गया था कि मैम navodaya के फॉर्म कब से भरे जाएंगे। देखिए फ्रेंड्स, navodaya के फॉर्म भरे जा चुके हैं, लेकिन अगर हम लास्ट डेट की बात करें तो कक्षा छः के लिए लास्ट डेट पंद्रह दिसंबर है एंड कक्षा नौ की बात करें तो उसकी लास्ट डेट निकल चुकी है, तीस नवंबर उसकी लास्ट डेट थी। एंड अब हम बात करते हैं अपने सेकंड क्वेश्चन की। तो सेकंड क्वेश्चन था जिसमें हमसे पूछा गया था कि zero is a even number और ऑड नंबर। तो आइए हम आपको बता देते हैं कि ज़ीरो इवन नंबर है या ऑड नंबर है। देखिए, हमने अपनी पिछली वीडियो में आपको बताया था संख्याओं के बारे में, टाइप्स ऑफ नंबर के बारे में आपको बताया था, जिसमें हमने सम संख्या की बात की थी। सम संख्या मैंने बताई थी कि ऐसी संख्याएं जो दो से पूर्णतः विभाजित हों सम संख्याएं कहलाती हैं। तो आइए ज़ीरो की बात कर लेते हैं कि ज़ीरो इवन नंबर है या ऑड नंबर है। इवन नंबर की बात करें तो दो से पूर्णतः विभाजित होनी चाहिए। अगर हम ज़ीरो की बात करें तो ज़ीरो दो से डिविजिबल है। कैसे डिविजिबल है ये हम आपको बता देते हैं। देखिए, zero by two, zero by two अगर हम टू से ज़ीरो को डिवाइड करते हैं तो यहाँ ज़ीरो एंड ये टू से पूर्णतः विभाजित है, इसलिए आपका ज़ीरो जो है इवन नंबर है। क्या है ज़ीरो? इवन नंबर है, क्योंकि zero is divisible by two. क्योंकि विषम संख्या इसलिए नहीं है क्योंकि ये दो से, इसने कहा है दो से पूर्णतः विभाजित नहीं हो तो विषम संख्या है, लेकिन ज़ीरो तो हमारा दो से डिविजिबल है, इसलिए दो हमारी क्या, सॉरी, ज़ीरो तो हमारा दो से डिविजिबल है, इसलिए हमारा ज़ीरो क्या है, सम संख्या है। ठीक है, I hope आपको अपने प्रश्न का जवाब मिल गया होगा। और भी कोई अगर आपका डाउट्स है तो आप हमारी इस वीडियो में कमेंट बॉक्स में आप लिख सकते हैं। Thank you. आइए तो अब शुरुआत करते हैं अपने वीडियो की। देखिए फ्रेंड्स, आज हम आपको बताने वाले हैं जातीय मान या वास्तविक मान, जिसे क्या कहा जाता है, Face value. देखिए, किसी भी अंक का जातीय मान उस अंक का अपना मान है, चाहे वे अंक किसी भी स्थान पर हो। देखिए, जैसे आपका ये नंबर लिखा हुआ है, ये नंबर लिखा हुआ है और आपसे पूछा जाए कि इसमें चार का जातीय मान बताइए। क्या पूछा जा रहा है? चार का जातीय मान पूछा जा रहा है। जातीय कहो या वास्तविक कहो, बात एक ही है।
तो जातीय मान क्या होता है? उस अंक का अपना मान होता है, यानी कि चार का जातीय या वास्तविक मान क्या होगा? चार ही होगा। जिस भी अंक का आपसे जातीय मान या वास्तविक मान पूछा जाएगा, जिस भी अंक की Face value पूछी जाएगी, तो वही अंक उसकी क्या होगी? Face value होगी। अगर तीन का पूछा जाए तो तीन का जातीय मान क्या होगा? तीन होगा। आपसे दो का पूछा जाए तो दो का क्या होगा? दो होगा। पाँच का पूछा जाए तो पाँच का क्या होगा? पाँच ही होगा। छः का पूछा जाए छः ही होगा। कोई और भी नंबर आप यहाँ ले सकते हैं, जैसे ये नंबर है, इसमें पूछ लें कि सात का जातीय मान बताओ तो सात का जातीय मान सात ही होगा। चार का पूछा जाए चार होगा। पाँच का पूछा जाए पाँच होगा। नौ का पूछा जाए नौ होगा। आठ का पूछा जाए तो आठ होगा। जिस भी संख्या, जो भी संख्या का हम जातीय मान निकालेंगे वो वही संख्या होगी। ठीक है, ये आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट बात कर लेते हैं स्थानीय मान की। क्या होते हैं स्थानीय मान? Place value कहा जाता है इन्हें। स्थानीय मान का अर्थ है वह अंक किस स्थान पर है। क्या आप कह रहे हैं? स्थानीय मान का अर्थ है वह अंक किस स्थान पर है। आइए बात कर लेते हैं। जैसे ही आपका नंबर है, आपका ये नंबर लिखा हुआ है और आपसे इसमें पूछ ले कि आठ की Place value बताइए, एट की Place value बतानी। मैं आपको यहाँ सारे नंबर की Place value बताऊंगी कैसे निकालते हैं। अगर हम दो की Place value निकालें तो दो के आगे कोई संख्या नहीं है तो आप दो ही लिख देंगे। ठीक है, अगर हम नौ की Place value निकालें तो नौ की Place value निकालना है तो आप नौ लिखेंगे, लेकिन नौ के बाद कितनी संख्या है? एक संख्या है, और क्या है ये? दो। तो आप एक संख्या है तो एक ज़ीरो लगा देंगे। नेक्स्ट एट्थ की बात करें तो एट्थ में क्या है? आठ है तो आप आठ लिखेंगे। आठ के बाद कितनी संख्याएं हैं? एक, दो, तो आप दो ज़ीरो लगा देंगे। सात की बात करें तो आप सात लिखेंगे और सात के बाद कितनी संख्या है? एक, दो, तीन संख्याएं हैं तो आप तीन लिख देंगे, तीन ज़ीरो लगा देंगे। पाँच की बात करें तो पाँच लिखेंगे, पाँच के बाद एक, दो, तीन, चार, चार ज़ीरो लगा देंगे। एंड दो की बात करें, मैं इधर लिख रही हूँ तो दो लिखेंगे और कितनी संख्याएं हैं? एक, दो, तीन, चार, पाँच, तो आप पाँच ज़ीरो लगा देंगे। ठीक है, तो इस Place value क्या होगी? आप जिस भी स्थान की Place value निकालेंगे वह अंक कौन से स्थान पर है। देखिए आप यहाँ देख सकते हैं, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, ये दो लाख के स्थान पर हैं तो ये पाँच जीरो लग जाएंगे। फिर पाँच की बात करें, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, पाँच, पाँच के आगे चार जीरो यानी कि पचास हजार।
ऐसे क्या करना है आपको, जिस भी अंक की आपको Place value निकालनी होगी आप उस अंक के बाद देखेंगे कितनी संख्याएँ लिखी हुई हैं। तो जितनी संख्याएँ लिखी हुई होंगी आप उसी अंक के आगे उतने ही ज़ीरो लगा देंगे, वो उसकी Place value होगी। ठीक है, नाउ अब बात कर लेते हैं छोटी से छोटी व बड़ी से बड़ी संख्या की, जिसे क्या कहा जाता है, greatest and Least number. तो आइए सबसे पहले बात कर लेते हैं छोटी से छोटी संख्या की। देखिए, एक अंक की छोटी से छोटी संख्या, एक अंक की छोटी से छोटी संख्या क्या होती है, एक ही होगी। ठीक है, अगर हम बात कर लें दो अंक की, दो अंक की छोटी से छोटी संख्या एक ज़ीरो दस होगी। तीन अंक की बात करें, तीन अंक की छोटी से छोटी संख्या सौ होगी। चार अंक की बात करें तो चार अंक की छोटी से छोटी संख्या एक हजार होगी। पांच अंक की बात करें तो दस हजार होगी। ठीक है, आप कैसे निकालेंगे छोटी से छोटी संख्या? अगर आपसे एक अंक की पूछे गए, ये तो सभी को पता है कि एक ही होगी। अगर दो अंक की पूछी जाएंगी तो आप एक लिखेंगे और एक ज़ीरो लगा देंगे, तो दो अंक हो गए। तीन अंक के पूछेंगे तो आप एक लिखेंगे, दो ज़ीरो लगा देंगे, एक दो तीन अंक हो गए। फिर चार अंक की पूछेंगे तो आप एक लिखेंगे, तीन ज़ीरो लगा देंगे। पांच अंक की पूछेंगे तो एक लिखेंगे, चार ज़ीरो लगा देंगे। मतलब ये है आपसे जितने भी अंक की पूछी जाएगी, बाई चांस आपसे पूछा जा रहा है नौ अंक की, तो आप क्या करेंगे, एक लिखेंगे। जब आपसे पाँच पूछा गया था तो आपने एक लिखा था और पाँच से एक कम कितना, चार, तो आपने चार ज़ीरो लगाए थे। आपसे नौ अंक की पूछा जाएगा तो आप एक लिखेंगे और नौ से एक कम कितना, आठ, तो आठ ज़ीरो लगा देंगे। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। ठीक है, तो ये नौ अंक की हो जाएगी। आपसे जितने भी अंक की छोटी से छोटी संख्या पूछी जाएगी आप एक लिखेंगे और जितने अंक की पूछी जाएगी, तीन अंक की पूछी जा रही है तो तीन में एक कम कर देना, दो ज़ीरो लगा देना। चार अंक की पूछी जा रही है, चार में एक कम कर देना, तीन ज़ीरो लगा देना। पाँच अंक की पूछी जा रही है, पाँच में एक कम कर देना, चार ज़ीरो लगा देना। वो सबसे छोटी से छोटी संख्या होगी। ऐसे इस प्रकार बात कर लेते हैं बड़ी से बड़ी संख्या। एक अंक की बड़ी से बड़ी संख्या क्या होती है? नौ होती है एक अंक की। वहीं हम दो अंक की बात करें तो नाइन्टी नाइन होगी। तीन अंक की बात करें तो नौ सौ निन्यानवे होगी। चार अंक की बात करें तो नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे होगी। मतलब ये है आपसे जितने अंक की बड़ी से बड़ी संख्या पूछी जा रही है आप उतनी ही बार नौ लिखेंगे। एक अंक की पूछी जाएगी एक बार नौ, दो अंक की पूछी जाएगी दो बार नौ, तीन अंक की पूछी जाएगी तीन बार नौ, चार अंक की पूछी जाएगी तो चार बार नौ। आपसे डायरेक्टली कोई पूछ ले आठ अंक की बताओ, आठ अंक की बड़ी से बड़ी संख्या क्या होगी, तो आप आठ बार नौ लिख देंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। तो ये आठ अंक की बड़ी से बड़ी संख्या है। ठीक है, तो छोटी से छोटी संख्या और बड़ी से बड़ी संख्या हम कैसे लिखेंगे आपको समझ में आया होगा। अब लास्ट है, बात कर लेते हैं उत्तरवर्ती और पूर्ववर्ती संख्याओं की, successor and pre and predecessor. बात कर लेते हैं उत्तरवर्ती संख्या और पूर्ववर्ती संख्या की। उत्तरवर्ती संख्या क्या होती है? जिस भी अंक की आपसे उत्तरवर्ती संख्या पूछा जाएगी, उत्तरवर्ती का मतलब ही होता है प्लस एक, एक एक्स्ट्रा, एक आगे। ठीक है, तो बात कर लेते हैं, जैसे आपसे पूछा जाए चार की उत्तरवर्ती संख्या बताओ, चार की उत्तरवर्ती संख्या, तो आप चार में एक ऐड कर देंगे, क्या आ जाएगी? पाँच। वैसे ही आपसे पूछ ले सौ की उत्तरवर्ती बताओ, तो सौ प्लस एक, एक सौ एक। आपसे पूछ ले नौ हजार नौ सौ निन्यानवे की उत्तरवर्ती संख्या बताओ, तो नौ सौ निन्यानवे प्लस एक, एक हज़ार। ठीक है, अब अगर आपसे पूछ ले कि माइनस चार की बताओ, माइनस चार की उत्तरवर्ती संख्या बताओ, तो क्या होगी? हमने तो आपको बोला है कि आपको एक ऐड कर देना है, माइनस चार में आपने एक ऐड कर दिया। अब क्या होगा, ये प्लस की है और ये माइनस की है। जैसे यहाँ पर दोनों संख्याएँ प्लस की थी, चार में एक आपने ऐड करा तो पाँच आ गया, लेकिन आप यहाँ माइनस चार में एक ऐड कर रहे हैं तो ये घट जाएगी, चार में से एक माइनस होगा तो ये तीन हो जाएगी, माइनस के तीन। बड़ी संख्या का चिन्ह आता है हमेशा, तो ये बड़ी संख्या चार है, इसके आगे चिन्ह माइनस का है तो माइनस के तीन आएगी। एक एग्जाम्पल और बता देते हैं, जैसे आपसे पूछ ले माइनस नाइन्टी नाइन की, उत्तरवर्ती संख्या पूछ ले तो आप माइनस नाइन्टी नाइन में एक ऐड करेंगे, लेकिन ये तो माइनस का है तो इसका मतलब ये माइनस होंगी, तो नाइन्टी नाइन में से एक माइनस करेंगे तो नाइन्टी एट होगी, लेकिन बड़ी संख्या है नाइन्टी नाइन, वन नहीं है, तो नाइन्टी नाइन बड़ी है तो उसके आगे चिन्ह माइनस का है तो माइनस के नाइन्टी एट होगी। ये आपको प्लस वाली और ये माइनस वाली में ध्यान रखना है। अगर आपसे ये प्लस की पूछी जाए, जैसे प्लस का चार है तो आप एक ऐड कर देंगे तो सिंपल है, बच्चे एक ऐड कर देते हैं आसानी से, लेकिन अगर माइनस की पूछी जा रही है तो आपको थोड़ा ध्यान रखना है, यहाँ पर सब्सट्रैक्ट होगा, यहाँ पर घटेंगी चीज़ें और चिन्ह हमेशा बड़ी संख्या का आएगा। अगर बड़ी संख्या आपकी माइनस की है तो माइनस की, यहाँ भी माइनस की थी तो माइनस की। वैसे ही अब बात कर लेते हैं पूर्ववर्ती संख्याओं की। पूर्ववर्ती संख्या की बात करें तो जैसे आपसे पूर्ववर्ती संख्या का मतलब होता है माइनस एक, आप एक घटा देंगे। जैसे आप यहाँ पर उत्तरवर्ती संख्या में प्लस एक कर रहे थे, सब में प्लस वन ऐड कर रहे थे, वैसे यहाँ क्या करेंगे आप माइनस वन सब्सट्रैक्ट कर देंगे। देखिए कैसे, जैसे आपसे पूछा जाए चार की पूर्ववर्ती संख्या, तो आप चार में से एक माइनस कर देंगे, क्या आ जाएगी तीन। पूर्ववर्ती का मतलब एक पहले, क्या है पूर्ववर्ती का मतलब एक पहले, चार की क्या हो गई तीन हो गई। अब आपसे पूछ ले सौ की, तो सौ माइनस एक, सौ में से एक माइनस करेंगे तो नाइन्टी नाइन। अब बात कर लेते हैं तो प्लस की संख्या होगी थी, अब बात कर लेते हैं माइनस की। जैसे आपसे पूछ ले माइनस के पाँच की पूर्ववर्ती, तो क्या होगी, आपको क्या करना है, अगर यहाँ चार था तो माइनस एक कर रहे थे, यहाँ माइनस पाँच है तो माइनस एक करेंगे। अब क्या हो रही है, दोनों ही संख्याएँ माइनस की हैं, यहाँ पर दोनों संख्याएँ अलग अलग थी, एक माइनस की और एक प्लस की, तो ये घट रही थी। यहाँ दोनों ही संख्याएँ माइनस की हैं, अगर सेम साइन हो संख्याओं पर, ये भी माइनस की ये भी माइनस की, तो हमेशा ऐड होती हैं। पाँच में एक आप ऐड करेंगे तो सिक्स होगा, और चिन्ह जैसे आप यहाँ लगा रहे थे बड़ी संख्या का, वैसे ही चिन्ह यहाँ भी बड़ी संख्या का लगेगा। पाँच है बड़ी संख्या या एक है, पाँच है, तो पाँच के आगे चिन्ह क्या का है, माइनस का है, तो आप माइनस के सिक्स कर देंगे। ठीक है, वैसे ही आ, मैं बात कर लूँ नाइन नाइन सेवन की, नौ सौ सत्तानवे की पूर्ववर्ती संख्या बताओ।
Minus ninety nine nine seven में आप माइनस वन कर देंगे तो क्या होगी? मैंने बताया अगर सेम साइन हो, ये माइनस है ये भी माइनस है, तो ये ऐड हो जाएंगे। नौ नौ सात में एक ऐड करेंगे तो नौ नौ आठ हो जाएगा। और साइन किसका लगाएंगे? बड़ी संख्या नौ सौ सत्तानवे है, ना कि एक। नौ सौ सत्तानवे है बड़ी संख्या, नौ सौ सत्तानवे के जो आगे साइन है वो माइनस का है, तो ये हम माइनस करेंगे। ठीक है, ये नीचे वाली जो है माइनस वाली, दोनों की उत्तरवर्ती भी और पूर्ववर्ती भी, इनका आपको ध्यान रखना है। और कोई भी प्रॉब्लम है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं अपने डाउट्स। ये आपको समझ में आया होगा। आज मैंने बताया था जातीय मान, स्थानीय मान, छोटी से छोटी व बड़ी से बड़ी संख्या, उत्तरवर्ती और पूर्ववर्ती संख्या। ये आपका नंबर सिस्टम में ही है, शायद ये आपकी लास्ट वीडियो है। अ, मैंने सिलेबस इसका फर्स्ट चैप्टर का आपको कंप्लीट करा दिया है जितना पूछा गया था। आप हमारी वीडियोस देख सकते हैं। और अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो please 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 like share and subscribe और कमेंट्स करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।